नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम tally में स्टॉक आइटम पर discount को Apply करना सीखने वाले हैं। tally की प्रीवियस वीडियो में हमने बिल अमाउंट पर, इनवॉइस अमाउंट पर discount को Apply करना सीखा था, जिसमें हमने टोटल बिल अमाउंट पर कुछ परसेंट discount को Apply किया था। आज की वीडियो में हम प्रत्येक स्टॉक आइटम पर अलग-अलग discount को Apply करना सीखने वाले हैं। मतलब हमने जो प्रीवियस वीडियो में discount सीखा था वह हमारा जो टोटल बिल अमाउंट होता है, जितना हमारा इनवॉइस अमाउंट होता है, उस पर Apply किया गया था। आज हम जो discount Apply करना सीखेंगे, इसमें हम अपने बिल में, इनवॉइस में जो भी स्टॉक आइटम होंगे उन पर अलग-अलग रेट से discount को कैलकुलेट करना सीखने वाले हैं। यहाँ पर हमने इसके लिए एक सैंपल इनवॉइस भी बनाया है, बिल बनाया है, जिसमें हमने तीन स्टॉक आइटम की एंट्री करी है। पहला स्टॉक आइटम है हमारा माउस, दूसरा स्टॉक आइटम है हमारा कीबोर्ड और तीसरा स्टॉक आइटम है हमारा पेन ड्राइव। हमने एक माउस को यहाँ पर परचेस या सेल किया है, एक माउस को, एक माउस का जो रेट है वह है दो सौ रुपए, टू हंड्रेड रुपीज। अब हमें इस दो सौ रुपए पर पांच परसेंट discount भी Apply करना है, तो दो सौ का पांच परसेंट जो होगा वह हो जाएगा दस रुपए। तो जो हमारा टोटल अमाउंट होगा उसमें से हम discount को घटा देंगे, डिडक्ट कर देंगे, तो हमें जो अमाउंट माउस का पे करना पड़ेगा वह कितना पे करना पड़ेगा, एक सौ नब्बे रुपए। इसी प्रकार से हमने कीबोर्ड की एंट्री करी है, यहाँ पर कीबोर्ड की क्वांटिटी है दो और एक कीबोर्ड का रेट है तीन सौ रुपए, तो दो कीबोर्ड हो जाएंगे हमारे छह सौ रुपए के, और उस पर हमने दो परसेंट discount भी Apply किया है। तो यहाँ पर जो हमारा नेट अमाउंट होगा, टोटल अमाउंट होगा कीबोर्ड का, वह हो जाएगा पांच सौ अठासी रुपए, क्योंकि छह सौ रुपए में से बारह रुपए हमारा discount कट जाएगा। इसी प्रकार से पेन ड्राइव की एंट्री की गई है। पेन ड्राइव हमने दो परचेस या सेल करी है, एक पेन ड्राइव का रेट है तीन सौ रुपए और तीन सौ रुपए रेट के बाद जो हमारा टोटल अमाउंट होगा वह होगा छह सौ रुपए, जिस पर हमने पांच परसेंट discount को कैलकुलेट किया है। तो यहाँ पर जो पेन ड्राइव का हमें अमाउंट देना होगा वह देना होगा पांच सौ सत्तर रुपए। तो आप देख सकते हैं इस इनवॉइस में, इस बिल में प्रत्येक स्टॉक आइटम पर अलग-अलग रेट के हिसाब से discount को Apply किया जा रहा है। प्रीवियस वीडियो में हमने जो discount Apply किया था वह टोटल बिल अमाउंट पर, मतलब हमारा यह जो टोटल अमाउंट होता है इस पर Apply करना सीखा था। आज की वीडियो में हमने प्रत्येक स्टॉक आइटम पर अलग-अलग discount को Apply करना सीखा। इसके बाद जो हमारा टोटल अमाउंट होगा वह ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर आ जाता है। तो अभी हमने इस इनवॉइस को एक एग्जाम्पल से समझा है। अब इस प्रकार की एंट्री को करना हम tally पर सीखने वाले हैं। इसके लिए हमें tally सॉफ्टवेयर पर चलना होगा। तो चलते हैं tally सॉफ्टवेयर पर और इस एंट्री को tally सॉफ्टवेयर पर करना सीखते हैं। तो अब हम tally सॉफ्टवेयर में आ गए हैं। यहां पर हम इनवॉइस में प्रत्येक स्टॉक आइटम के साथ discount को ऐड करना, discount को Apply करना सीखने वाले हैं। तो यह जो ऑप्शन है इसको पहले हमें अपनी कंपनी में ऑन करना होता है, एक्टिवेट करना होता है। मतलब यदि हम प्रत्येक स्टॉक आइटम पर अलग-अलग discount सेट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें अपनी कंपनी में एक नया फीचर, एक नया ऑप्शन ऑन करना होता है, जो कि होता है separate discount column on invoice. Separate discount column on invoice. इस ऑप्शन को ऑन करने से पहले हम अपने परचेस वाउचर और सेल्स वाउचर को एक बार ओपन करके देखते हैं। तो वाउचर को ओपन करने के लिए हमने अकाउंटिंग वाउचर ऑप्शन को सिलेक्ट किया। बाय डिफॉल्ट यहां पर पेमेंट वाउचर आता है। फॉर एग्जाम्पल हम परचेस वाउचर को सिलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं यह हमारा नॉर्मल परचेस वाउचर है जिसमें अभी discount का कोई भी ऑप्शन नहीं है। इसी प्रकार से सेल्स वाउचर में भी अभी discount का कोई ऑप्शन नहीं है। जब हम परचेस करते हैं या सेल्स करते हैं, कभी स्टॉक को परचेस किया जाएगा, सेल किया जाएगा, मतलब जो discount है वह परचेस या सेल्स के साथ यूज किया जाता है। तो अब हमें अपने परचेस और सेल्स वाउचर में एक नया ऑप्शन ऐड करना है जो कि होता है discount. तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए हमें गेटवे ऑफ tally में F11 को प्रेस करना है या फीचर्स बटन पर क्लिक करना है। कंपनी में कोई भी नया फीचर ऑन करने के लिए कंपनी फीचर्स का यूज किया जाता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है F11, या हम फीचर्स बटन पर क्लिक करके भी इसे यूज कर सकते हैं। तो हमने फीचर्स बटन पर क्लिक किया, हमारे सामने कंपनी फीचर्स की विंडो आती है, डायलॉग बॉक्स आता है। इसमें हमें इन्वेंट्री फीचर्स को सिलेक्ट करना है। इन्वेंट्री फीचर्स, इन्वेंट्री फीचर्स मतलब स्टॉक से related फीचर। तो हम इन्वेंट्री फीचर्स को सिलेक्ट करेंगे। यहां पर एक ऑप्शन होता है use separate discount column in invoices, मतलब आप जब परचेस की इनवॉइस बनाएंगे या आप सेल्स की इनवॉइस बनाएंगे तो उसमें एक सेपरेट मतलब अलग से एक कॉलम आ जाएगा discount का। अभी तक हमारी इनवॉइस पर, अभी तक हमारे बिल पर discount का कॉलम नहीं आता था। अब यदि हमें discount का कॉलम शो करना है, ऐड करना है, तो हमें इस ऑप्शन को यस करना होगा। हम इस ऑप्शन को यस करेंगे और कंट्रोल ए से किए गए चेंजेस को सेव करेंगे। अब यह ऑप्शन हमारी कंपनी में ऑन हो गया है। ऑप्शन का नाम है separate discount column on invoices. मतलब अब यदि आप परचेस का इनवॉइस बनाएंगे और सेल्स का इनवॉइस बनाएंगे तो आप प्रत्येक स्टॉक आइटम के साथ अलग-अलग या एक ही रेट से discount को भी Apply कर सकते हैं। तो अब हम एक परचेस इनवॉइस को बनाने वाले हैं, मतलब एक परचेस का बिल बनाने वाले हैं, जिसमें हम प्रत्येक स्टॉक आइटम के साथ discount को भी Apply करेंगे। तो वाउचर एंट्री करने के लिए हम अकाउंटिंग वाउचर ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। पहले हम स्टॉक को परचेस करने की एंट्री करेंगे, उसके बाद हम स्टॉक को सेल्स करने की एंट्री करेंगे।
तो परचेस की एंट्री करने के लिए हम परचेस वाउचर को सिलेक्ट करते हैं। हमारे सामने परचेस वाउचर ओपन हो गया है, जिसमें सबसे पहले हमें सप्लायर इनवॉइस नंबर देना होता है, डेट देनी होती है, पार्टी अकाउंट नेम मतलब जहां से हम स्टॉक को परचेस करेंगे। आप देख सकते हैं अब हमारे वाउचर पर, अब हमारी इनवॉइस पर एक नया कॉलम ऐड हो गया है, discount का कॉलम, क्योंकि हमने एक नया ऑप्शन ऑन किया है, separate discount column on invoices. उस ऑप्शन को ऑन करने से हमारे वाउचर पर, हमारे इनवॉइस पर एक नया कॉलम ऐड हो जाता है। तो यहां पर हम सप्लायर इनवॉइस नंबर देते हैं कोई भी एक। फॉर एग्जाम्पल हमने सप्लायर इनवॉइस नंबर दिया है 400। यहां पर हमें डेट देनी होती है। इसके बाद हमें पार्टी अकाउंट नेम को देना होता है, मतलब हम कहां से स्टॉक को परचेस कर रहे हैं। तो फॉर एग्जाम्पल हम अपना जो स्टॉक है वह एसपी कंप्यूटर से परचेस कर रहे हैं। इसके बाद परचेस लेजर में हमें गुड्स परचेस की लेजर को सिलेक्ट करना होता है। अब हमसे पूछा जा रहा है नेम ऑफ आइटम, मतलब आप कौन कौन सा स्टॉक परचेस करने वाले हैं। तो हमारी कंपनी में जो भी स्टॉक बना है हम उसमें से कुछ स्टॉक को परचेस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने माउस को परचेस किया, माउस को जैसे ही हमने माउस को सेलेक्ट किया, tally में हमारा गोडाउन ऑप्शन भी ऑन है। गोडाउन हमसे पूछा जा रहा है कि आप जो माउस परचेस कर रहे हैं उसको आप किस गोडाउन में स्टोर करना चाहते हैं, क्योंकि हमारी कंपनी में गोडाउन ऑप्शन भी ऑन है। तो हमें किसी भी एक गोडाउन को सिलेक्ट करना है और इस स्टॉक को उस गोडाउन में स्टोर कर देना है। तो फॉर एग्जाम्पल हम माउस को मेन लोकेशन वाली गोडाउन में स्टोर करना चाहते हैं। इसके बाद हमें क्वांटिटी भरनी होती है कि हम कितने पीस माउस को खरीदने वाले हैं। तो फॉर एग्जाम्पल हमने एक पीस माउस को परचेस किया। यहां पर हमें रेट देना होता है कि माउस हमने कितने रुपए का खरीदा है। हम पहले भी माउस को परचेस करने की एंट्री कर चुके हैं, इसलिए यहां पर ऑटोमेटिक रेट आ गया है दो सौ रुपए। फॉर एग्जाम्पल हमने एक माउस खरीदा है दो सौ रुपए का। आप देख सकते हैं यहाँ पर discount का कॉलम भी आ रहा है क्योंकि हमने इस ऑप्शन को ऑन कर लिया है। यदि आप माउस पर कोई discount ले रहे हैं, आपको माउस के रेट पर कोई discount प्राप्त हो रहा है, तो वह आप यहां पर सेट कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें माउस पर पांच परसेंट discount प्राप्त हुआ। तो पहले जब हमने discount को फिल नहीं किया था तो हमारा माउस का अमाउंट था दो सौ रुपए, लेकिन अब जैसे ही हमने फाइव परसेंट यहां पर discount सेट किया, ऑटोमेटिक माउस का अमाउंट यहां पर कम हो गया, डिडक्ट हो गया, क्योंकि उसमें से discount को काट दिया गया है। यह होता है discount, स्टॉक आइटम के साथ discount को Apply करना। अभी हमने एक स्टॉक आइटम को परचेस किया। इसी प्रकार से फॉर एग्जाम्पल हम कीबोर्ड को परचेस करते हैं। कीबोर्ड को भी हम मेन लोकेशन वाले गोडाउन में स्टोर करेंगे। हमने यहाँ पर दो कीबोर्ड परचेस करे हैं। फॉर एग्जाम्पल एक कीबोर्ड है हमारा तीन सौ रुपए का।
एक कीबोर्ड है तीन सौ रुपए का, तो दो कीबोर्ड हो गए हमारे छह सौ रुपए के। अब यदि कीबोर्ड पर हमें कोई discount प्राप्त हो रहा है तो वह रेट हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें कीबोर्ड पर दो परसेंट का discount प्राप्त हो रहा है। ऑटोमेटिक tally ने दो परसेंट discount कैलकुलेट किया और अमाउंट में से उसे डिडक्ट कर दिया। यह होता है स्टॉक आइटम के साथ discount को Apply करना। इस प्रकार से आप कितने भी स्टॉक आइटम को अपने इनवॉइस में परचेज कर सकते हैं और उन पर अलग-अलग रेट से discount भी Apply कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दो पेन ड्राइव परचेज करी है। एक पेन ड्राइव हमारी तीन सौ रुपए की है और पेन ड्राइव पर हमें पांच परसेंट discount भी प्राप्त हो रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने इनवॉइस में, अपने बिल में कितने भी स्टॉक को परचेज कर सकते हैं और उन पर अलग-अलग रेट से discount को Apply भी कर सकते हैं। यह होता है स्टॉक आइटम के साथ discount को यूज करना, ऐड करना। यदि आप इस इनवॉइस का प्रिंट आउट निकालेंगे, इसका प्रिंट निकालेंगे, तो आप देख सकते हैं अभी हमारा जो बिल है उस पर एक नया कॉलम भी प्रिंट होगा। कौन सा कॉलम? Discount का कॉलम। हमने ऑल्ट पी से अपनी इनवॉइस को प्रिंट किया, यहां पर हमारा एक नया कॉलम प्रिंट किया जा रहा है, discount का कॉलम। तो यदि आपने discount को ऑन किया है तो आप उसको इनवॉइस पर प्रिंट भी कर सकते हैं। अभी हमने परचेस की एंट्री करी, परचेस का इनवॉइस बनाया, इसको हम कंट्रोल ए से सेव करते हैं और अब हम इसी प्रकार से एक सेल्स की एंट्री करना भी देखते हैं। उसके लिए हमें सेल्स वाउचर को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर हमें एक रेफरेंस नंबर देना है। तो फॉर एग्जाम्पल हमने रेफरेंस नंबर दिया है four zero one. Party account name, आप किस ग्राहक को माल बेच रहे हैं, तो फॉर एग्जाम्पल हम दीपक को माल बेच रहे हैं। यहाँ पर गुड्स सेल्स की लेजर को हम सिलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने दीपक को माउस सेल किया, माउस जो कि हमारा मेन लोकेशन वाली गोडाउन में स्टोर है पहले से, तो हमने गोडाउन को सेलेक्ट किया। हमने दीपक को एक माउस सेल किया है। फॉर एग्जाम्पल हम माउस सेल कर रहे हैं चार सौ रुपए का, फोर हंड्रेड रुपीज का हमने एक माउस दीपक को सेल किया है। इसके बाद यदि आप अपने ग्राहक को स्टॉक पर discount देना चाहते हैं तो वह रेट भी आप यहां पर सेट कर सकते हैं। जिस रेट से आपको discount देना है वह रेट आप यहां पर फिल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने दीपक को माउस पर तीन परसेंट से discount दिया है, तो tally ऑटोमेटिक तीन परसेंट discount को कैलकुलेट करेगी और अमाउंट में से उसे डिडक्ट कर देगी। यह होता है स्टॉक आइटम के साथ discount को यूज करना। इसी प्रकार से हम एक और स्टॉक आइटम को सिलेक्ट करते हैं, कीबोर्ड को। यह भी हमारा मेन लोकेशन गोडाउन में स्टोर है। फॉर एग्जाम्पल हमने दो कीबोर्ड सेल करे हैं। एक कीबोर्ड फॉर एग्जाम्पल हम पांच सौ रुपए का सेल कर रहे हैं। यहाँ पर हम दीपक को फाइव परसेंट का discount भी देंगे कीबोर्ड पर। तो आप देख सकते हैं tally ने ऑटोमेटिक फाइव परसेंट discount को कैलकुलेट किया और उसको टोटल अमाउंट में से डिडक्ट कर दिया है। इस प्रकार से आप कितने भी स्टॉक को परचेस या सेल करने की एंट्री कर सकते हैं और उसके साथ discount का कॉलम भी ऐड कर सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने टोटल बिल अमाउंट पर, टोटल इनवॉइस अमाउंट पर discount कैलकुलेट करना सीखा था और आज की वीडियो में हमने प्रत्येक स्टॉक आइटम के साथ अलग-अलग discount को Apply करना सीखा है। आप इस ऑप्शन को प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।